नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का हिंदी विषय में स्वागत है। बच्चों, आज मैं पाठ तेरह राखी का मूल्य यह पाठ पढ़ूँगी। आप भी मेरे साथ इस पाठ का वाचन करेंगे। पाठ्य पुस्तक पृष्ठ क्रमांक संतानवे, नाइन्टी सेवन। आओ पढ़ें। बच्चों, आप सभी मेरे साथ पाठ का वाचन करेंगे। पात्र कर्मवती, तातर खां, बाघ सिंह, हिंदू बेग, जवाहरबाई, सिपाही, हुमायूं, दूत। पहला दृश्य। स्थान चित्तौड़ किले का भीतरी भाग। महारानी कर्मवती, जवाहर बाई और बाघ सिंह बैठे हुए बातचीत कर रहे हैं। कर्मवती, हाँ बाघ सिंह जी, युद्ध का क्या हाल है? बाघ सिंह, राजपूत वीरता से लड़ रहे हैं, किंतु एक तो हमारी संख्या बहुत कम है, दूसरे शत्रुओं का तोपखाना आग उगल रहा है, उसका मुकाबला तलवारों से तो हो नहीं सकता। हमें मरना है, हम हंसते हंसते मरेंगे और बहुतों को मारकर मरेंगे, पर दुख है तो यही कि मरकर भी मेवाड़ के सम्मान की रक्षा न कर पाएंगे।
कर्मवती, बड़ा कठिन प्रसंग है। मेरे स्वामी इस संसार में नहीं है, नहीं तो उनके रहते मेवाड़ की ओर आंख उठाने का किसमें साहस था? उनके आतंक से मेवाड़ के बाहर भी दूर दूर तक अत्याचारियों के प्राण कांप जाया करते थे। मेवाड़ की सीमा में पैर रखने का साहस किसमें हो सकता था? बाघ सिंह जी, हमने आपस की शत्रुता की आग में अपने ही हाथों अपना सब कुछ स्वाहा कर दिया। बच्चों, नेक्स्ट कलांश में हम फिर से वाचन कौशल आगे का पाठ करेंगे। धन्यवाद।